नमस्कार खाना खिलाने वाले से कहा जाता है अन दाता सुखी भवतु यह अन दाता है कौन खाना पकाने वाला या परूसने वाला नहीं है अन उगाने वाला है और ये खेती जैसा उपाहार इश्वर ने हमें दिया है सेल फोन के बिना हम जिन्दा रह सकते हैं टीवी और एसी के बिना भी हम लोग जिन्दा रह सकते हैं जो टीवी और एसी बनाते हैं वो करोणों पती है लेकिन अन उगाने वाला वो गरीब किसान इतनी कड़ी महनत और धूप पर पसीना बहाने के बाद दिन बादिन दिन बादिन भरी भोता जा रहा है फैक्टरीज लगाना गलत नहीं है बिल्कुल सही है लेकिन खेतों को बरबाद करके फैक्टरीज लगाना गलत है इस देश में कितनी ही बंजर जमीने हैं कितनी ही पत्रीले जमीने हैं क्यों? क्योंकि वहाँ पर पानी नहीं है इसलिए खेती करने में इतनी परेशानी उठानी पड़ती है जरा सोच कर जवाब दीजे कि किसान पानी लेने कहा जाएगा इस देश में पिछले 10 साल में 1,71,105 से जादा किसान आत्मत्या कर चुके है उसमें से 25,000 से जादा किसान तो इसी इलाके में रहते थे हर आदे घंटे में एक किसान आत्मत्या कर रहा है ये जानते हैं कि आप लेकिन सचाई यही है जहां मौत इतनी सस्ती है वो देश कभी आगे नहीं बढ़ेगा सर तकरीवन 10,000,000 से जादा किसान अपना पेट पानने के लिए गाउं छोड़कर शहर में मजदूरी करने आ जाता है जो हमारे देश की रीड की हड़ी है वो बिल्डिंगों में चौकी दारी करता है जो किसान हमारा भगवान ने अन्न दाता कहलाता है वही मंदिरों के सामने भीक मांगता फिर रहा है वादों पर मत जाईए जमीन पर आ जाईए एक कॉर्परेट पे काम करने वाला हजारों करोन का उधार लेकर विदेश बाग गया और वहां बैटकर विदेशी शराप पी रहा है सिर्फ पांच या दस हजार उधार लेने वाला किसान जहर पीकर अपनी जमीन पर जान दे रहा है इन कॉर्परेट्स की काली करतूतों की वज़े से हमारी हर्याली जली जा रही है खेज सीचने वाली नदिया फैक्टरी से निकलने वाले गंदेबाजी से जरीली होती जा रही है ये मिल्टी नेशनल कंपरीज की शीए हमारी खेटी वाली जमीन पर कबज़ा करके उन्हें खत्त करती जा रही है पर ये दिखाई नहीं देथा Gym Factories की बात कर रहे हैं, सारे Healthy Foods में मिलावट करके यह उसे बर्बात करते जा रहे है अंडे को만 शैम्फू में गाजर को क्रीम में सोया को सावन में 2 रुबाइ का अंडा 10 रुबाइमें 1, 10 रुबाइ का गाजर 100 रुबाइमें खरीद रहा है सर नौकरी कैसी भी हो हमारी पहतरी के लिए होनी चाहिए लेकिन हम उन फैक्टरियों के गुलाब बनकर अपनी जिन्दगिया खराब कर रहे हैं याद रखे खेती भी एक उद्योग है और किसान उद्योगी है अगर हमारे गाओं की समस्चाओं को आप लोगों ने नजर अंदास किया तो एक नए एक दिन हर गाओं हमारे गाओं जैसा ही बन जाएगा समल जाये आप लोग अगर ये मीडिया कोशिश करें तो ये दुनिया हिला के रखते हैं वह ताकत है आप में अगर आपको लगे कि ये सही है तो हमें नयाय दिलाने के लिए हम सब की मदद कीजे